Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy YouTube channel. बच्चों, इस वीडियो में हम आपके क्लास 11th Physics के चैप्टर Work Energy Power के सारे फॉर्मूले बहुत बढ़िया तरीके से और बहुत जल्दी से रिवाइज करने जा रहे हैं। सारे फॉर्मूले अच्छे से मैं आपको यहां पर समझा रहा हूं, प्लस Formula sheet का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, PDF फॉर्म में वो Formula sheet है, आप उसको डाउनलोड कर लेना वीडियो देखने के बाद, तो सारे फॉर्मूले आप यहां से समझ लो। सबसे पहले है बच्चों वर्क के फॉर्मूले, work done by a constant force. एक बॉडी है जिसपे आपने फोर्स लगाई F और वो बॉडी डिस्प्लेस हुई <clears throat> और उसकी डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है S, ठीक है, फोर्स हो गई F और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है S। तो वर्क होता है फोर्स वेक्टर और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट, और आप जानते हो कि डॉट प्रोडक्ट में क्या आता है, कॉस थीटा आता है, राइट। तो अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल थीटा है तो वर्क डन आप कैसे निकालोगे, force into displacement into cos theta, right. इतना तो आपको पता होगा, नाइन्थ में भी आपने पढ़ा है ये फॉर्मूला। अब बात करते हैं work done by variable force की। अगर बच्चों देखो, एक पर्टिकुलर डिस्प्लेसमेंट के लिए फोर्स कांस्टेंट नहीं है, वेरिएबल है, है ना। कि अगर <clears throat> अगर आपको पता है कि बॉडी यहां पे थी, ठीक है, हमने उस पे एक फोर्स लगाई और फिर वो बॉडी यहां पहुंच गई, लेकिन ये जो फोर्स हमने उस पे लगाई, इस फोर्स की कोई फिक्स्ड वैल्यू नहीं है, ये एक वेरिएबल फोर्स है जो चेंज हो रही है, राइट। अगर आपको ये डिस्प्लेसमेंट मालूम भी है कि सपोज आपको पता है कि ये डिस्प्लेसमेंट s है, कि 5 मीटर है, 6 मीटर है, तो भी आप इस पे फिर F into S direct formula तो लगा नहीं सकते क्योंकि आपको F नहीं पता। तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, ऐसे केस में हम इंटीग्रेशन से वर्क निकालते हैं जब फोर्स वेरिएबल होती है। अब अगर फोर्स हमारी वेरिएबल है तो वो फोर्स किसी ना किसी वेरिएबल का फंक्शन होगी, राइट। या तो फोर्स डिस्प्लेसमेंट का फंक्शन हो सकती है या फोर्स टाइम का फंक्शन हो सकती है। स्कूल एग्जाम्स में 99% केस में आपको जो फोर्स मिलेगी वो डिस्प्लेसमेंट का फंक्शन मिलेगी, तो ऊपर वाला ये जो फॉर्मूला है ये आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। तो आपको फोर्स गिवन है as a function of displacement, और डिस्प्लेसमेंट को अगर मैं x मान लूं तो सपोज आपको fx कुछ गिवन है, जैसे कि गिवन है कि it is three x square plus one, है ना। तो डिस्प्लेसमेंट का फंक्शन है फोर्स, है ना, कि डिस्प्लेसमेंट के साथ बदल रही है कि अगर x1 है तो फोर्स कुछ और है, x2 है तो फोर्स कुछ और है। तो उस केस में आप वर्क निकालोगे इस तरीके से। अगर आपके आपको पता है कि जैसे ये ओरिजिन है, है ना, और आपको ये ऑब्वियसली ये पॉइंट पता है लिमिट, और ये पॉइंट पता है कि जो बॉडी आपकी डिस्प्लेस हुई है वो x1 से लेकर x2 displace हुई है, तो आप क्या करोगे वर्क डन निकालने के लिए, यहां से लेकर यहां तक वेरिएबल फोर्स का x1 से x2 integrate करोगे fx dx, राइट। समझ गए? ऐसा क्यों करना है वो वर्क वाले में मैंने डिटेल में बताया, वो यहाँ पे जस्ट फॉर्मूला रिवाइज कर रहा हूं। अच्छा, अगर आपको फोर्स दी है as a function of time, अगर आपको फोर्स गिवन है as a function of time तो आपको क्या करना होगा? अब देखो, अगर आपको फोर्स गिवन है as a function of time तो आपको लिमिट भी जो है वो टाइम की ही दी होंगी, है ना। तो देखो, अब अगर आपको फोर्स गिवन है ऐसे something like this F T, यानी कि as a function of time like two T plus one, है ना, कुछ भी टाइम का कि एक सेकंड बाद फोर्स इतनी है, दो सेकंड बाद फोर्स इतनी है, इस तरीके से एक सेकंड बाद इतनी है, दो सेकंड बाद इतनी है, एक सेकंड बाद कितनी होगी, टी को वन डाला थ्री न्यूटन, दो सेकंड बाद कितनी होगी, टी को टू डाला, two into two four plus one five newton, इस तरीके से कि जो फोर्स है वो टाइम का फंक्शन गिवन है। तो अगर फोर्स टाइम का फंक्शन है तो वर्क आप ऐसे निकालोगे कि अगर आपको बोला है कि फोर्स एक टाइम का फंक्शन ऐसे दिया हुआ है और बोला है कि find the work done by this force from मान लो टू सेकंड टू फाइव सेकंड, कुछ भी, है ना, टाइम की दो वैल्यूज दी है, टू सेकंड टू फाइव सेकंड, तो वो टाइम की लिमिट आपने यहां रख दी। M, M is the mass of the body, A T, A T मतलब acceleration as a function of time, acceleration as a function of time आप कैसे निकालोगे? Force as a function of time आपको पता है, तो acceleration as a function of time क्या होगा? Force upon mass. So this by this divided by the mass of the body, so that will be AT, right? और वीटी, देखो देखो ये क्या हो गया, m इंटू ए टी क्या हो गया, सिंपल सी बात है, फोर्स हो गया, है ना। हम हम कर तो यही रहे हैं, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, वेलोसिटी क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, वेलोसिटी इंटू टाइम। तो ये रहा एफ एक्स, है ना, ये तो एफ रहा और ये डिस्प्लेसमेंट रहा। लेकिन वीटी कैसे निकाले, वीटी आएगा एटी को इंटीग्रेट करके, ठीक है। ये एक्सेलरेशन है टाइम का फंक्शन, इसको इंटीग्रेट करोगे तो आपको वेलोसिटी मिलेगी एज अ टाइम का फंक्शन, वो यहां पे डालना है आपको, और फिर आप वर्क डन निकालोगे। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, इसलिए स्कूल एग्जाम में इस पे बेस्ड इतने क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, ठीक है। आप मेनली इस पे फोकस करो। कॉम्प्लिकेटेड नहीं है मतलब इन द सेंस, लेकिन मैं जानता हूं ना बच्चों की हालत क्या है, क्लास इलेवेंथ में वो आ गए हैं और छह महीने भी उन्होंने निकाल दिए हैं, आठ महीने निकाल दिए हैं, तब भी इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन देख के डर जाते हैं, ऐसे क्वेश्चन देख के डर जाते हैं। अच्छा, graphical method of finding work done. अगर आपको क्वेश्चन में गिवन है एक ग्राफ जिसमें कि आपको एक्स एक्सिस में दिया है डिस्प्लेसमेंट और वाई एक्सिस में दी है फोर्स, ठीक है, और ऐसा कुछ ग्राफ बन बन के दिया हुआ है ऐसा सपोज ये, और बोला है वर्क निकालो, तो आपको क्या करना होगा, ये जो एनक्लोज्ड एरिया है ये निकालना होगा। This will be the work, this enclosed area is work W.
ठीक, समझ गए? Okay. Kinetic energy, kinetic energy is the energy possessed by a body due to its motion. चलती हुई बॉडी में काइनेटिक एनर्जी होगी। अगर एक बॉडी जिसका मास m है, जिसकी वेलोसिटी v है, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? Half m v square. Work energy theorem, work energy theorem क्या है कि एक बॉडी जिसकी ऑलरेडी वेलोसिटी u है, उस पर कुछ वर्क हुआ और उसकी वेलोसिटी हो गई v, तो वर्क डन क्या होगा? वर्क डन क्या होगा? Change in kinetic energy, final kinetic energy minus initial kinetic energy. And this work is what? This, this work is the work done by जितनी भी फोर्सेस उस पर लग रही हैं, ठीक है ना। This, this W is the sum of work done by conservative forces plus, sir ये तो पता ही नहीं है क्या होती है, तो बेटा पहले चैप्टर पढ़ ले। मुझे पीछे कमेंट किया किसी ने कि सर ये आप डिटेल में बताओ ये क्या है, वो डेरिवेशन वाला वीडियो था। बच्चों हर वीडियो का पर्पस डिफरेंट होता है, है ना, ये फॉर्मूला रिवाइज करने के लिए। अब आप यहाँ पे बोलोगे सर आपने बताया ही नहीं कंजर्वेटिव फोर्स क्या होती है, तो ये कंजर्वेटिव फोर्स क्या होती है बताने के लिए ये वीडियो है ही नहीं। मैंने बहुत डिटेल में एक एक टॉपिक पे बहुत डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, आप चैनल के नाम से सर्च कर लो, आपको मिल जाएगा। So this work done is work done by conservative force, work done by non conservative force and work done by any external force. Total जो वर्क डन है वो आपको यहां पे रखना होगा, right. Potential energy, potential energy के अंडर आप पढ़ोगे gravitational potential energy MGH, which is, देखो बच्चों ध्यान से सुन लेना, अगर दो बॉडीज हैं, एक का मास है m1 और दूसरी बॉडी का मास है m2, और इन दोनों बॉडीज के बीच में डिस्टेंस है r, तो इस सिस्टम की जो पोटेंशियल एनर्जी होती है U, वो होती है minus G, G is universal gravitational constant, m1 m2 by r। But ये Gravitation चैप्टर में है फॉर्मूला, Work Energy Power में ये फॉर्मूला नहीं आपको यूज करना। तो Work Energy Power में हम जब बोल रहे हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, तो हमारा सिंपल सा मतलब होता है कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी एक रेफरेंस लेवल पे, सपोज ये ग्राउंड है, ठीक है, मान लो ये ग्राउंड है और यहां पे एक बॉडी थी, ये कॉन्सेप्ट आपको पता ही होगा, ये एक बॉडी को आप यहां से यहां तक लेकर गए, सो आपने जो वर्क किया इसको ग्रेविटी के अगेंस्ट ले जाने में, दैट इज एमजीएच, है ना। कई बच्चों को इस बात की कंफ्यूजन है कि एमजीएच पोटेंशियल एनर्जी होती है। बेटा एमजीएच पोटेंशियल एनर्जी नहीं होती है, एमजीएच केवल वर्क डन होता है एक बॉडी को दो डिफरेंट लेवल्स वर्टिकली जिनमें डिफरेंस है एच, इस लेवल से इस लेवल तक जाने, ले जाने के लिए अगेंस्ट ग्रेविटी, जब आप किसी चीज को अगेंस्ट ग्रेविटी लेकर जाते हो तो आपको काम करना पड़ता है ना, तो एक बॉडी को ग्रेविटी के अगेंस्ट एच वर्टिकल हाइट ले जाने में, चाहे आप किसी भी पाथ से ले जाओ, चाहे आप ऐसे लेके जाओ, लेकिन आप लेकर तो वर्टिकल हाइट एच ही गए ना, आपको एमजीएच वर्क करना पड़ता है। So this is basically the change in potential energy. Body की यहां भी कुछ पोटेंशियल एनर्जी थी, इस लेवल पे भी कुछ पोटेंशियल एनर्जी होगी, उन दोनों का जो चेंज है दैट इज एमजीएच, राइट। और वो पोटेंशियल एनर्जी क्या है वो आपको फॉर्मूला बताया, आप ग्रेविटेशन चैप्टर में डिटेल में पढ़ोगे। दूसरा यहां पर आपको पढ़ना है elastic potential energy of a stretched spring. जैसे अपने पास एक स्प्रिंग है, ठीक है, उस स्प्रिंग को हमने खींचा, अपने पास एक स्प्रिंग है जिसको हमने यहां से फिक्स कर दिया सपोज, और हमने उस स्प्रिंग को पकड़ के यहां से खींचा एफ फोर्स लगा के। अब आप जानते हो कि स्प्रिंग को चाहे हम खींचे, चाहे स्प्रिंग को हम कंप्रेस करें, हमें वर्क करना पड़ता है, और जो भी हम वर्क करते हैं वो उस बॉडी में किसी ना किसी एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो जाता है। जैसे बॉडी को उठाने में जो वर्क किया वो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो गया, बॉडी को चलाने में जो वर्क किया वो बॉडी में काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो गया। इसी तरीके से स्प्रिंग को खींचने में या उसको कंप्रेस करने में जो आपको वर्क करना पड़ता है वो स्प्रिंग में स्टोर हो जाता है in the form of elastic potential energy. अगर आपने स्प्रिंग को एक्स खींचा है उसकी नेचुरल लेंथ से, जब वो खींचा नहीं हुआ था तो, या फिर कंप्रेस किया, अगर आपने उसको एक्स खींचा है या एक्स कंप्रेस किया तो आपको इतना वर्क करना पड़ेगा हाफ के एक्स स्क्वायर, और ये स्प्रिंग में स्टोर हो जाएगा in the form of elastic potential energy, right. अगर वो एक्स वन पहले से खींचा हुआ हो और एक्स वन से एक्स टू आपने खींचा हो तो ऑब्वियसली आपको वर्क करना पड़ेगा हाफ के X two square minus half के एक्स वन स्क्वायर। के यहां पे कहलाता है स्प्रिंग कांस्टेंट, जो कि एक वैल्यू होती है स्प्रिंग के लिए। जो स्टिफ हार्ड स्प्रिंग होते हैं उनका के ज्यादा होता है, जो लचीले स्प्रिंग होते हैं उनका के कम होता है, ठीक है। Relation between force and potential energy, अगर आपको पोटेंशियल एनर्जी दी हो as a function of distance तो आप फोर्स निकाल सकते हो पोटेंशियल एनर्जी को डिफरेंशिएट करके आगे नेगेटिव साइन लगा के। क्यों कर सक-, क्यों करते हैं सर हम ऐसा, तो पोटेंशियल एनर्जी के ऊपर डिटेल में वीडियो है, सर्च कर ले, ठीक। Elastic collision in one dimension, दो बॉडीज है बेटा, एक बॉडी जा रही है ऐसे you one velocity से, पीछे से एक दूसरी बॉडी आई, इसने इसको वन डी में हेड ऑन टक्कर मारी you to velocity से, और टक्कर खाने के बाद, टक्कर खाने के बाद का सीन यहां बना देता हूं, टक्कर खाने के बाद इसने इसको मारा ना, ऑब्वियसली अगर इसने पीछे से इसको हिट किया तो u2 ज्यादा होगा, u1 कम होगा, वरना तो वो और आगे चली जाती है अगर u1 ज्यादा होता, है ना। तो u2 ज्यादा है, u1 कम है, तो इसने जब इसको टक्कर मारी तो ये और आगे निकल जाएगी, तो फिर इसका, इसकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी, है ना। तो फिर इसकी वेलोसिटी v1 ज्यादा हो जाएगी और इसकी जो पीछे वाले की वेलोसिटी कम हो जाएगी, है ना। ये, ये टक्कर खाने के बाद का सीन है, राइट, ओके। तो रिलेटिव वेलोसिटी जो इनकी कोलिजन से पहले की, देखो कोलिजन मतलब टकराना, है ना। कोलिजन होती है दो तरह की, इलास्टिक और इनइलास्टिक। इलास्टिक कोलिजन में मोमेंटम कंजर्व्ड रहता है, काइनेटिक एनर्जी कंजर्व्ड रहती है। और हम बोल रहे हैं अगर इलास्टिक तो हमारा मतलब है परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन, जिसमें बॉडीज टकराने के बाद अपनी शेप में जरा सा भी डिफॉर्मेशन नहीं लाती, या बॉडीज के टकराने के बाद उनकी शेप में बिल्कुल डिफॉर्मेशन नहीं आता। ऐसी कोलिजन में मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी कंजर्व्ड रहते हैं, ऐसी कोलिजन की बात हो रही है। तो ऐसी कोलिजन में ये देखो, टकराने से पहले इनकी जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो ये है, टकराने के बाद v1 ज्यादा है, तो टकराने के बाद इनकी जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो ये हो जाएगी। तो इलास्टिक कोलिजन में टकराने से पहले की रिलेटिव वेलोसिटी और टकराने के बाद की रिलेटिव वेलोसिटीज क्या होती हैं, बराबर होती हैं। अगर मैं इन दोनों को इक्वेट करके माइनस कॉमन ले लूं तो ये इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। एक कांस्टेंट होता है which is called coefficient of restitution, जिसका फॉर्मूला होता है relative velocity of separation. This is called relative velocity of separation divided by relative velocity of approach. This is called relative velocity of approach. किसी भी कोलिजन के लिए इस रेशियो को बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन और ई से डिनोट करते हैं। अब परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन में ये दोनों बराबर हैं velocities, relative velocity of separation और रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ अप्रोच जो है वो इक्वल है, तो ई की वैल्यू क्या होगी, वन होगी, राइट। फिर <clears throat> अगर दोनों बॉडीज के मासेस हमको पता है m1 m2 और <clears throat> इनिशियल वेलोसिटीज पता है u1 u2, <clears throat> तो v1 और v2 का जो फॉर्मूला है वो आपके सामने इस वक्त स्क्रीन पर है। फाइनल वेलोसिटीज का फॉर्मूला, इसकी डेरिवेशन भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, one of the most important derivations है ये आपके सिलेबस की। तो v1 और v2 का फॉर्मूला यहां पे मैंने लिखा हुआ है for final velocities of two bodies in perfectly elastic collision in one dimension, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला कोलिजन के अंदर जो आपकी क्लास 11th में यूज होता है। अब बात करते हैं इनइलास्टिक कोलिजन की। इनइलास्टिक कोलिजन में भी हम बात करेंगे परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन की। इनइलास्टिक, परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन वो होती है जिसमें बॉडीज टकराने के बाद बिल्कुल भी शेप रीगेन नहीं करती। अब ये तभी पॉसिबल है अगर बॉडीज टकराने के बाद चिपक जाएं, क्योंकि अगर हल्की सी भी सेपरेट होती हैं तो शेप रीगेन करने का चांस है। तो क्या हो रहा है कि जैसे एक बॉडी है और ये दूसरी बॉडी है, ये चल रही है u1 velocity से, ये पीछे से है u2 velocity से, और इसने इसको टक्कर मारी और ये दोनों चिपक गई, और फिर अब ये ऐसा नहीं है कि रुक गई, but now they are moving with common velocity. तो <coughs> ऐसी कोलिजन जिसमें बॉडीज बिल्कुल भी शेप रीगेन ना करें, मतलब चिपक ही जाए, that is called perfectly inelastic collision. इसके लिए अपने को एक फॉर्मूला पता होना चाहिए, कॉमन वेलोसिटी आफ्टर कोलिजन। तो इसमें क्या होता है, क्योंकि शेप रीगेन नहीं हुई तो काइनेटिक एनर्जी बॉडीज की यूज हो गई शेप को डिफॉर्म करने में, तो इसमें काइनेटिक एनर्जी तो कंजर्व नहीं होती, लेकिन मोमेंटम कंजर्व्ड होता है। तो अगर मोमेंटम कंजर्वेशन की इक्वेशन लगाओगे M one U one plus M two U two equal to M one V plus M two V, क्योंकि वी तो सेम हो गया, तो वी कॉमन आके ये आपके पास फॉर्मूला बनेगा वी के लिए common velocity after collision, right. और क्योंकि इसमें कुछ काइनेटिक एनर्जी लॉस हुई है, क्योंकि शेप को डिफॉर्म करने में यूज हो गई, तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होती है, फाइनल काइनेटिक एनर्जी कम होती है। तो वो काइनेटिक एनर्जी लॉस का फॉर्मूला भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, kinetic energy initial minus kinetic energy final is this, right. और ये clearly it is it is it is a positive value, right, क्योंकि मासेस पॉजिटिव होते हैं और ये स्क्वायर है तो ये भी पॉजिटिव होगा, यानी कि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होती है, फाइनल कम होती है, right. Then next is power. Power होता है वर्क अपॉन टाइम, है ना, वो जो नाइन्थ में आप फॉर्मूला पढ़ते आ रहे हो नाइन्थ से, वर्क अपॉन टाइम। वर्क होता है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का dot product that divided by time, और डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होता है velocity. So power is the dot product of force and velocity. किसी भी मशीन की एफिशिएंसी होती है उसकी आउटपुट पावर उसकी input power into hundred, into hundred इसलिए किया परसेंटेज एफिशिएंसी निकालने के लिए, राइट। तो इतने फॉर्मूले हैं आपकी क्लास इलेवेंथ फिजिक्स के लिए, और याद रखना ये आपके स्कूल एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से वीडियो बनाया गया है, जेई और नीट के कॉन्सेप्ट्स के अकॉर्डिंग नहीं, बट फिर भी 90% फॉर्मूले जो है वो सेम ही है, कॉन्सेप्ट थोड़े से हाई लेवल के हैं, कुछ और एक्स्ट्रा चीजें मैं बताता, but this is meant only for class 11th school exams, ठीक। तो आप, अ, फॉर्मूला शीट डाउनलोड कर लेना। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।